इतना फाइदमन होता है रोजा दारों के लिए देखिए जब भी हम लोग रोजा रखते हैं तो दिनवर की एक फास्टिंग होती है आप जानते हैं कि पेट में एसीड बनता है है कि नहीं तो पूरा बाड़ी एसीड होने लगेगा और साम को जब हम लोग रोजा तोड़ते हैं उस समय हमारी जरूरत क्या होती है एक ऐसे चीज को जो कि उस एसीड को निट्रलाइज करें तो यह निट्राइजेशन के लिए ही हम लोग पीन खजूर लेते हैं जो कि पीन खजूर जो है वह अलकलाइन है तो जैसे ही हम लोग उसको लेकर थोड़ा पानी पीते हैं बॉड़ी में जितने एसीड है उसको निट्रलाइज करता है और इसी के लिए यह हम लोग यहां बना हुआ है कि जब भी रोजा को तोड़ा जाए उस समय पानी के साथ खजूर पहले लिया जाए फिर बाकी चीज हम लोग बात में लेते हैं चुकि उसके मैं वो लेकर के हम लोग फिर नमाज पुड़ने जाते हैं फिर लोटके जब आते हैं तो मोस्टली जो है हम लोग जो भी फूरूट्स लेना है वो अलकलाइन लिया जाता है और जहां गरीब लोग रहते थे इसी के लिए हमारे केहां बना हुआ है कि कुछ नहीं जो चना है उसको आप गुरा दो और उसको लो चुकि चना यह मूँ जो भी है इस अनाज को जब हम लोग अपुरा दोते हैं तो यह अलकलाइन हो जाता है और यह जब आप खाएंगे तो आपकी सिहत ठीज रहेगी नहीं तो एसी लिम ऐसे है और उपर से और आप पूरा जो है तला छना खाली अतुरत तो वह एसीड बढ़ा देगा इसलिए रोजा तोड़ते हैं हम लोग पिन खजूर पहले लेते हैं कि दो भी ले लिया तो चलिए कम से कम हमारा जो है एसीड नेट्राइज हो गया और नमाज पढ़ने के बाद हम आख करके पहले फाल ले लेते हैं कि जो भी अलकलाइन फल है अंगूर है संत्रा संत्रा नहीं और इन नहीं है आम भी है इस तरह का मने जिस्ते में सीजन के अनुसार हमारे पास बरावर अलकलाइन फूड आता है और कुछ नहीं है तो अगरा हुआ नाच तो है ना चुकि पहले भी जो गाउं में जहां पहुत फल नहीं मिलता था तो हम लोग क्या करते थे उसी चना को लेते थे फिर बात में फिर ये रात में हम लोग खाना खाते थे दूसरी की